नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री पद की शपथ 8 जून को लेंगे नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार 8 जून को होने वाले अपने शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को आमंत्रित किया है। विक्रमसिंघे और हसीना दोनों ने पीएम मोदी द्वारा दिए गए निमंत्रण को स्वीकार भी कर लिया है। 4 जून को भारत के अठारहवें लोकसभा चुनाव के परिणामों की घोषणा के बाद नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। वे फिलहाल नई सरकार के शपथ ग्रहण तक कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने रहेंगे। बता दें, एक न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सप्ताह के अंत में होने वाले अपने शपथ ग्रहण समारोह के लिए श्रीलंका और बांग्लादेश के अलावा नेपाल और मॉरिशस के प्रधानमंत्रियों, श्रीलंका के राष्ट्रपति और भूटान के राजा को आमंत्रित किया है। पीएम मोदी ने शपथ ग्रहण समारोह के लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना, नेपाल की प्रधानमंत्री पुष्प कमल दाहाल और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ को भी आमंत्रित किया है। खुट्टी में शादी समारोह के दौरान वज्रपात से आठ घायल। खुट्टी के तपकारा थाना क्षेत्र के लतौली गांव में बुधवार को एक शादी समारोह के दौरान वज्रपात हो जाने से समारोह में शामिल सात लोग घायल हो गए हैं। सभी घायलों को इलाज के लिए रेफर अस्पताल तोरपा में भर्ती कराया गया है। सभी घायल खतरे से बाहर बताए जाते हैं। जानकारी के अनुसार लतौली गांव में जॉन टोपनो के बेटे मतियस टोपनो की शादी थी। शादी के बाद बुधवार शाम को चुमावन का कार्यक्रम चल रहा था। उसी दौरान शाम लगभग साढ़े छह बजे बिना बारिश के ही बादल गरजने लगे और वज्रपात हो गया है। इसकी चपेट में आने से घायल हो गए हैं। झारखंड में आचार संहिता उल्लंघन के 101 मामले दर्ज, के रवि कुमार। झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि इस बार के लोकसभा चुनाव में आदर्श चुनाव आचार संहिता उल्लंघन के 101 मामले दर्ज हुए हैं, जो पिछले दो लोकसभा चुनाव के मुकाबले कम हैं। उन्होंने कहा है कि जागरूकता के कारण ये संभव हुआ है। इस चुनाव में नक्सली व हिंसक घटनाएं भी नहीं हुई है। वे बुधवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में चुनावी प्रक्रिया समाप्त होने के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। बता दें, झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने बताया है कि लोकसभा चुनाव 2024 की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। भारत निर्वाचन आयोग का निर्देश मिलते ही झारखंड में आदर्श आचार संहिता के निष्प्रभावी होने की घोषणा कर दी जाएगी। नशा कारोबार के खिलाफ कार्रवाई में लापरवाही की तो गिरेगी गाज, डीजीपी आज करेंगे समीक्षा। नशा कारोबार के खिलाफ कार्रवाई में लापरवाही बरतने पर पुलिसकर्मियों पर गाज गिरेगी। इसे लेकर गुरुवार को डीजीपी अजय कुमार सिंह जिले के एसएसपी, एसपी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक करेंगे। झारखंड हमेशा अफीम समेत अन्य नशीले पदार्थ के उत्पादन को लेकर सवालों के घेरे में रहा है। इसके उत्पादन और उपभोग में वृद्धि देखी गई है। कई बार तो हाई कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं। झारखंड पुलिस के मुताबिक बीते पाँच सालों में करीब 2024 कांड दर्ज किए गए हैं, जबकि उक्त कांडों में करीब उनचास सौ उनचास लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स के माध्यम से कार्रवाई की जा रही है। अफीम उत्पादन और उपभोग सबसे ज़्यादा चतरा, पलामू, लातेहार और रांची में दर्ज किया गया है। Jharkhand विधानसभा में उलटफेर, सीटों की संख्या पर पड़ेगा प्रभाव। राज्य में लोकसभा चुनाव का परिणाम राजनीतिक उलटफेर के साथ ही Jharkhand में विधानसभा के आंकड़े पर भी असर डालेगा। चुनाव में चार विधायकों ने जीत हासिल की है, उसमें Jharkhand मुक्ति मोर्चा के दो और भाजपा के दो विधायक शामिल हैं। बता दें, मनोहरपुर से झामुमो विधायक जोबा मांझी और शिकारीपाड़ा के विधायक नलिन सोरेन एवं भाजपा के हजारीबाग के विधायक मनीष जायसवाल और बाघमारा के विधायक ढोलू महतो ने जीत हासिल की है। ऐसे में विधानसभा की चार सीटें मनोहरपुर, शिकारीपाड़ा, हजारीबाग और बाघमारा रिक्त हो जाएंगी। इन सीटों पर उपचुनाव भी नहीं होगा क्योंकि विधानसभा की अवधि समाप्त होने में लगभग छह माह ही बचे हैं। बता दें, विधानसभा में भाजपा के विधायकों की संख्या 25 बाबूलाल मरांडी को छोड़कर है, यह अब 23 रह जाएगी। हेमंत सोरेन की भाभी क्यों हारी चुनाव, वजह आई सामने। दुमका लोकसभा क्षेत्र में हेमंत सोरेन की भाभी सीता सोरेन क्यों हारी, इसका कारण अब सामने आ गया है। एक गलती उन पर भारी पड़ गया है। दरअसल जामताड़ा विधानसभा ने सीता सोरेन का खेला बिगाड़ दिया है, यहाँ पर ही वह पिछड़ गई। अगर इस विधानसभा क्षेत्र में भाजपा थोड़ी और मेहनत कर देती तो खेल बन सकता था। बता दें, दुमका लोकसभा क्षेत्र से गठबंधन प्रत्याशी नलिन सोरेन की जीत में जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र से मिले वोटों की अहम भूमिका रही है। आरंभ में भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन ने कई राउंड में नलिन सोरेन से बढ़त बनाई। जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र का ईवीएम खुला तो उन्हें तेजी से बढ़त मिली है। नलिन सोरेन को लगभग चौवालीस हजार से अधिक वोट जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र से मिले हैं, जिससे उन्हें सीता सोरेन को पीछे धकेलने में कामयाबी पाई है। Jharkhand में दो निर्दलीय उम्मीदवार ने सभी को चौंकाया। लोकसभा चुनाव में कुछ निर्दलीय प्रत्याशियों ने अपना दमखम दिखाया है, हालांकि उन्हें जीत नहीं मिली है, लेकिन जनता ने उन्हें अपने सिर आंखों पर बिठाया है। निर्दलीय उम्मीदवार जयराम महतो की पार्टी ने स्थापित दलों के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। अपने तेवर से सरकार को कटघरे में खड़ा करने वाले जयराम महतो ने गिरिडीह से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर नामांकन किया था। इस दौरान उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार करने की भी कोशिश की थी। बता दें, जयराम महतो युवाओं के साथ साथ अन्य मतदाताओं को भी लुभाने में कामयाब हुए हैं। उन्हें तीन लाख सैंतालीस हजार तीन सौ बाईस मत प्राप्त हुए हैं। ठेकेदार की मनमानी के खिलाफ एकजुट हुए ग्रामीण, सड़क जाम करने की चेतावनी। पश्चिमी सिंहभूम जिले के कराईकेला पंचायत के बरडीह गांव के समीप में संवेदक सत्यम बिल्डर्स ने दो माह पहले कराईकेला बरडीह गांव की संजय नदी पर बने पुल को तोड़ दिया। पुल तोड़ने के बाद संवेदक को ब्लास्टिंग करने की अनुमति नहीं मिली। इसके बाद संवेदक ने नदी में मिट्टी डालकर कच्चा डाइवर्सन बनाने के बाद कार्य को अधूरा छोड़ दिया। बारिश से पहले पुल का निर्माण नहीं होने से कराईकेला, लाडूपोदा, ओटार सिलफोड़ी पंचायत के पच्चीस हजार से अधिक ग्रामीणों की मुश्किलें बढ़ जाएगी। जल्द उनकी मांग नहीं मानी गई तो रांची चाईबासा मुख्य मार्ग को जाम किया जाएगा। पलामू की अदालत ने हत्या के चार दोषियों को सुनाई उम्र कैद की सजा। पलामू की अदालत ने बुधवार को हत्या के चार दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई है और जुर्माना भी लगाया है। रास्ते की जमीन को लेकर हुए विवाद में अजय राम पासी की हत्या कर दी गई थी। वह मजदूरी का काम करता था। ये मामला वर्ष 2020 का है। बता दें, पलामू जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र में हत्या के चार दोषियों को शंकर कुमार महाराज की अदालत ने सश्रम आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। इसमें चैनपुर थाना क्षेत्र के गुरहा निवासी गुड्डू पासी, रामातार पासी, महेश पासी और सुनीता देवी शामिल हैं। पलामू जिला के चैनपुर थाना क्षेत्र के गुरहा निवासी विकास कुमार पासी ने चार लोगों के खिलाफ चैनपुर थाना में कांड संख्या चार सौ अड़सठ बाई दो हज़ार बीस, बीस दिसंबर 2020 को प्राथमिकी दर्ज कराई थी। Jharkhand में सभी एसटी सीटें हारी बीजेपी। Jharkhand के 14 लोकसभा सीटों पर हुए चुनाव में बीजेपी का प्रदर्शन बेहतर नहीं रहा है। 2019 के चुनाव में 11 सीटें जीतने वाले बीजेपी इस चुनाव में केवल 8 सीटें जीत पाई है। वहीं इनमें भी नुकसान की बात यह है कि जिन पाँच सीटों में से तीन एसटी सीटें में बीजेपी का कब्जा था, उन्हें भी गंवा देती है। ऐसे में वर्तमान में बीजेपी Jharkhand की पाँचों एसटी सीटों पर चुनाव हार चुकी है। खूंटी कभी बीजेपी का गढ़ हुआ करता था। केंद्रीय मंत्री को इस सीट से हार का सामना करना पड़ा है। वहीं दुमका सीट 2019 के मोदी लहर में बीजेपी के खाते में गई थी, लेकिन सीता सोरेन के दम पर उस सीट को बीजेपी नहीं बचा सकी। वहीं लोहरदगा सीट पर इस बार बड़े मार्जिन से कांग्रेस बाजी मार गई है। गीता कोडे के भरोसा भाजपा सिंहभूम सीट पर फतह पाना चाहती थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका है। नशाखोरी के खिलाफ अभियान शुरू करेंगे रांची के सांसद संजय सेठ। रांची लोकसभा सीट पर लगातार दूसरी बार जीत दर्ज करने वाले संजय सेठ के आवास से काली मंदिर तक भारतीय जनता पार्टी विजय जुलूस निकालने जा रही है। वहीं ओटीसी ग्राउंड से मेन रोड तक बुधवार को तीन बजे जुलूस निकाला गया। संजय सेठ ने रांची लोकसभा सीट पर एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ बारह वोटों से जीत दर्ज की है। उन्होंने सुबोधकांत सहाय की बेटी यशस्विनी पासवान को पराजित किया है। लोकसभा चुनाव में भाजपा नीत एनडीए को 290 से अधिक सीटें मिले हैं, जो बहुमत से अधिक है। इससे Jharkhand भाजपा के कार्यकर्ता बेहद ही उत्साहित हैं। बता दें, लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद सांसद संजय सेठ ने रांची की जनता को बधाई दी है और अपनी जीत को जनता को समर्पित किया है और कहा है कि यह जीत हमारी नहीं, जनता की जीत है। जो स्नेह और प्यार रांची लोकसभा की जनता ने दिया है, उसके लिए हृदय से धन्यवाद। रांची पुलिस ने बांग्लादेश की तीन लड़कियों को देह व्यापार करने वालों के चंगुल से मुक्त कराया। राजधानी रांची से पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बांग्लादेश की तीन लड़कियों को देह व्यापार करने वालों के चंगुल से मुक्त कराया है। मामले में सदर डीएसपी ने रांची के गोंदा थाना में प्रेस वार्ता में बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई के अंतर्गत पाली रिसोर्स के कमरे से तीन लड़कियां मिली हैं।
इन सभी से पूछताछ के क्रम में पता चला है कि यह बांग्लादेश से किसी दलाल के माध्यम से लाई गई हैं। इन सभी से जिसमें फिरोजी का धंधा कराया जाता है, यह लड़कियां एक महिला दलाल के माध्यम से लाई गई और उन्हें लाकर बार में एवं ब्यूटी पार्लर में काम करने के लिए रखा जाता है। ढुल्लू महतो पहुंचे बासुकीनाथ धाम। धनबाद लोकसभा क्षेत्र से चुनाव जीतने के बाद भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो बुधवार को बाबा बासुकीनाथ धाम पहुंचे। बाबा मंदिर पहुंचने पर ढुल्लू महतो ने पूरे विधि विधान के साथ बाबा भोलेनाथ की पूजा अर्चना की है। बाबा बासुकीनाथ धाम मंदिर में पुरोहितों ने ढुल्लू महतो को वैदिक रीति रिवाजों के साथ पूजा अर्चना कराए। ढुल्लू महतो ने पूजा के बाद भगवान भोलेनाथ की आरती भी की। पूजा के बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि मैं बाबा बासुकीनाथ से पूरे विश्व की मंगल कामना की है और बाबा बासुकीनाथ से यह आशीर्वाद लिया है कि मैं सदैव जनता की सेवा करता रहूं। वहीं इस अवसर पर ढुल्लू महतो के लिए सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए थे। सिमडेगा वन प्रमंडल ने मोबाइल ऐप हमार हाथी और अर्थ इंजन का किया शुभारंभ। 5 जून विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर सिमडेगा वन प्रमंडल द्वारा दो नवीन मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ किया गया है। उपायुक्त अजय कुमार सिंह, वन प्रमंडल पदाधिकारी विकास कुमार उज्जवल एवं पुलिस अधीक्षक सौरभ की उपस्थिति में मोबाइल एप्लीकेशन हमार हाथी एवं अर्थ इंजन ऐप का शुभारंभ किया गया। मौके पर सिविल सर्जन डॉक्टर अजीत खलखो, समाज कल्याण पदाधिकारी, जिला संपर्क पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं सभी थाना प्रभारी उपस्थित थे। बता दें, हमार हाथी ऐप का उद्देश्य है कि हाथियों के विचरण एवं अवस्थिति की सतत जानकारी मोबाइल एप्लीकेशन आधारित हाथी विचरण निगरानी प्रणाली, लोगों के जान माल की क्षति को न्यूनतम करना, वहीं विशेषताएं मोबाइल ऐप पर आधारित निगरानी है। मेरी नीतीश कुमार से कोई बातचीत नहीं हुई, चंपई सोरेन। सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि राजनीति के हर मोड़ पर लोग मिलते जुलते रहते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने यह भी कहा है कि मेरी नीतीश कुमार से कोई बातचीत नहीं हुई है। अगर हमारे साथी दल में से किसी ने नीतीश कुमार से बातचीत की होगी तो इसकी मुझे जानकारी नहीं। वे बुधवार को दिल्ली में मीडिया से बातचीत में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि राजनीति में सभी दलों के साथ मुलाकात होती रहती है, यहाँ कोई भी अछूता नहीं है। बताते चले कि एनडीए के घटक दल टीडीपी और जेडीयू किंग मेकर की भूमिका में आ गए हैं। अब केंद्र में सरकार बनाने के लिए बीजेपी टीडीपी के चंद्रबाबू नायडू और जदयू के नीतीश कुमार पर निर्भर हो गई है। धन्यवाद।